Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज हम एक बहुत ही खूबसूरत flowering plant के बारे में बात करने वाले हैं, जिसका नाम है gomphrena, या इसे button flower भी बोलते हैं या globe amaranth भी बोलते हैं। ये गर्मियों में लगातार खिलने वाली, ढेरों फूल देने वाली एक बहुत खूबसूरत प्लांट है। मेरे पास ये पिंक कलर और वाइट कलर की दो वैरायटीज़ में ये फ्लावर है। इनके flowers दूसरे कलर में भी अवेलेबल है, लेकिन फ़िलहाल मेरे पास ये वाइट और ये पिंक वाली अवेलेबल है, जो बहुत खूबसूरत लगती है। दोस्तों, इनके flowers मई से खिलना शुरू कर देते हैं। लगभग ये नवंबर तक ऐसे ही फ्लावरिंग होती रहेंगी। इनमें ढेर सारी फ्लावरिंग होती रहती है, नॉन स्टॉप फ्लावरिंग करती रहती है। दोस्तों, ये एक समर प्लांट है। इसकी ग्रोथ फरवरी से या मार्च से होती है, अच्छी तरह से इनकी ग्रोथ होती है और लगभग मई से लेके नवंबर तक इनमें फ्लावरिंग आती है। ये एक समर प्लांट है और इनको फुल सनलाइट चाहिए होती है इनकी फ्लावरिंग के लिए। आप देख सकते हैं इनमें ये पिंक कलर की कितनी अच्छी फ्लावरिंग हुई है और बीच में येलो कलर के ये छोटे-छोटे से फूल भी इनमें है और ये बहुत खूबसूरत लगते हैं दोस्तों। इन्हें एक ब्राइट सनलाइट चाहिए, डायरेक्ट सनलाइट चाहिए, जो छः से आठ घंटे की सनलाइट में अगर आप इसे रखेंगे तभी ये प्लांट की फ्लावरिंग होगी, नहीं तो इस प्लांट में flowers कम आएंगे या तो नहीं आएंगे। दोस्तों, इस प्लांट को आप पॉट में भी लगा सकते हैं और आप ज़मीन में भी लगा सकते हैं। वैसे तो इस प्लांट को मैंने लगाया नहीं है दोस्तों, ये लास्ट ईयर का ही इसी ज़मीन में ये प्लांट थी और जो इस प्लांट के बीज थे, जो सीड्स थे, वो इन मिट्टियों में गिर गए थे, इन ज़मीनों में गिर गए थे। तो इसी से इन्हीं इन्हीं ज़मीन, इन्हीं बीजों से ये फिर से इसी, इस साल इनकी जो ग्रोथ है वो हुई है। तो ये बीज या सीड से आप इनकी जर्मिनेशन कर सकते हैं दोस्तों। ये बहुत एक अच्छा प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, लेकिन इनकी जो विंटर्स में डोरमेंसी में ये चली जाती है, इनकी ग्रोथ रुक जाती है। दोस्तों, gomphrena की जो फ्लावर है ये तितलियों को और मधुमक्खियों को बहुत अट्रैक्ट करती है और इसीलिए आप इन फूलों में आ, कोई ना कोई तितली या फिर कोई ना कोई आप इस तरह की इंसेक्ट्स उड़ते हुए आप देखेंगे, जो बहुत ब्यूटीफुल लगती है और काफ़ी खूबसूरत लगती है। दोस्तों, ये कुछ gomphrena, यहाँ पे भी gomphrena के सीड्स यहाँ पे भी लग गए थे, तो ये इधर भी उग गए हैं। तो जिधर भी ये gomphrena के सीड्स थोड़े से गिर के रह जाते हैं समर आते आते, अगर इनकी ग्रोइंग कंडीशंस धूप वाली, सनलाइट वाली जगह में इनके सीड्स जो गिर के रहते हैं वो फिर से जर्मिनेट हो जाते हैं और ये बहुत खूबसूरत लगती है। इन्हें आप पॉट में भी उगा सकते हैं। इनके लिए आप एक डीप पॉट ले डीप पॉट में आप इसे लगाए और डायरेक्ट सन में रख दे। फर्टिलाइज़र की अगर हम बात करें दोस्तों तो इनमें ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं है। इन्हें आप गोबर की खाद से लगा सकते हैं। गोबर की खाद, गार्डन सॉइल और थोड़े से सैंडी, सैंड मिला के आप इसमें लगा सकते हैं। दोस्तों gomphrena एक ही वजह से मर सकता है या gomphrena को एक ही चीज़ से इनकी जो प्लांट है वो ख़राब हो सकती है, वो है ओवर वाटरिंग। आप इसकी ओवर वाटरिंग ना करें। ये वाला पौधा जो मेरा लास्ट ईयर का जो पौधा था वो ओवर वाटरिंग की वजह से ख़राब हो गया था और उनके कुछ बीज गिर गए थे, तो उसी से ही ये वाला पौधा जर्मिनेट हुआ है। इनकी जो बीज है दोस्तों ये इनकी फ्लावर से ही आती है। इनकी फ्लावर सूख जाती है, सूखे हुए फूलों से ही ये कुछ इस तरह की सूखी हुई फूल है। इन्हीं सूखी हुई फूलों में से इनकी जो बीज है वो निकल के आती है और इनके बीज से इजीली ये जर्मिनेट किया जा सकता है। ये देखिए दोस्तों, तितली यहाँ पे इस फ्लावर में कितनी अच्छी तरह से बैठी हुई है और तितलियों का गार्डन में होना बहुत अच्छा होता है दोस्तों। ये पॉलिनेशन में हेल्प करता है या तो मधुमक्खी का होना बहुत एक अच्छा साइन होता है हमारी जो भी flowers है या जो भी वेजिटेबल्स है उनकी ग्रोथ के लिए, इनकी जो प्रोडक्शन है इनके लिए बहुत अच्छा है। इनका इनका होना ये पॉलिनेशन में मदद करती है हमारी। तो दोस्तों ये देखिए मेरे gomphrena के flowers, ये flowers अभी खिलते रहेंगे, नवंबर तक मुझे इसमें फ्लावरिंग मिलती रहेगी। और दोस्तों gomphrena में ज़्यादा फ्लावरिंग लाने के लिए आपको इसकी पिंचिंग करती रहनी चाहिए। आप हाथ से या कटर से इनकी जो सूखे हुए फूल है इन्हें आप निकालते रहिए, पिंचिंग करते रहिए, इनकी ज़्यादा ब्रांचेस निकालिए ताकि ये ज़्यादा ब्रांचेस हो इनमें और इनसे ज़्यादा फ्लावरिंग आपको मिले। ये बहुत खूबसूरत लगते हैं पिंक कलर की, इस तरह की डार्क ब्राइट पिंक में और वाइट कलर में, जो कि बहुत खूबसूरत लगती है। ये पूरे ज़मीन में तो ये ऐसे अगर फैल जाती है, पूरी तरह ज़मीन का हिस्सा ये ले लेती है और ये इतनी खूबसूरत लग सक लगती है दोस्तों। आप देखिए बहुत प्यारे लगते हैं ये flowers, बहुत एक साथ अगर खिलते हैं तो बहुत खूबसूरत लगते हैं। और इनके flowers की एक और ख़ासियत है कि ये बहुत दिनों तक रहते हैं, इनकी फ्लावरिंग होती रहती है, ये ज़्यादा जल्दी सूखती नहीं है इनके flowers. तो आप ये डेकोरेशन में भी काम आता है। आप इनकी flowers को इकट्ठा करके कट करके किसी वास में लगा देंगे तो इनकी flowers वास में भी काफ़ी दिनों तक रहेंगी और ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। ये डेकोरेशन पर्पज़ के लिए यूज़ करने वाली प्लांट है, फ्लावर है, डेकोरेशन में इनकी यूज़ होती है।
तो gomphrena के flowers को इन गर्मियों में लगाना ना भूलिए दोस्तों। देखिए कितने प्यारे ये एक साथ खिलते हुए बहुत अच्छे लग रहे हैं। इन्हें आप गार्डन में ज़रूर ऐड करिए दोस्तों। तो आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो please like share and subscribe और मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच. मिलते हैं आप लोगों से मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and keep gardening. Thank you.